सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? तो स्वागत करता हूं मैं आपका अपने गेमिंग चैनल में जिसका नाम है GAME BOY। और आज हम एक बार दोबारा से खेलने जा रहे हैं OCEAN IS HOME ISLAND LIFE SIMULATORGAME। और मैं आपको बता दूं कि अपनी गाड़ी में ना दिक्कत हो चुकी है, मतलब दिक्कत नहीं बहुत ज़्यादा दिक्कत हो चुकी है। उसके जो टायर है ना बिल्कुल ही घिस चुकी है यार। मैं गाड़ी चला रहा हूँ, वो स्किट होके पता नहीं कहाँ कहाँ घुस रही है अपने आप ही। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से मैं अपनी गाड़ी लेकर आ रहा था। वैसे अपनी गाड़ी है ना सिटी मॉल के पास खड़ी है, रात बहुत हो चुकी थी तो मैं उस गाड़ी को ना वहीं पे खड़ी करके छोड़ आया था। तो खैर अब मुझे भागते हुए जाना है सिटी मॉल, वहाँ से अपनी गाड़ी को मुझे ले जाना पड़ेगा car service station. Car service station मुझे पैदल ही जाना पड़ेगा। वैसे मैं अपनी गाड़ी को ना टो करके भी यहाँ पर ला सकता हूँ, पर उसका कोई फ़ायदा नहीं, अपने पैसे भी लग जाएंगे और गाड़ी तो हमें ले जानी है सर्विस स्टेशन में। तो अब तेज़ी से भागते हुए चलते हैं अपनी गाड़ी के पास। तो बस गाइस थोड़ी सी ही देर में मैं सिटी मॉल पहुंचने वाला हूँ। पर मौसम देखो यार, मौसम कितना ख़राब हो चुका है। अगर बारिश हो गई ना तो अपनी गाड़ी तो और ज़्यादा स्लिप होगी। मैं सर्विस सेंटर से कैसे ले जाऊँगा? तो वैसे मेरे पास आइडिया है कि मैं अपनी गाड़ी को वहाँ पर टो करवा लूँ, पर थोड़ी सी दूर तो है, मैं किसी ना किसी तरीके से अपनी गाड़ी को ले जाऊँगा। वैसे मुझे ध्यान नहीं आ रहा कि मैंने गाड़ी खड़ी कहाँ करी थी। ओ सामने ही तो खड़ी है, ये रही अपनी गाड़ी। तो चलो इसके अंदर बैठते हैं और किसी ना किसी तरीके से, वैसे सर्विस सेंटर ज़्यादा दूर नहीं है, बस मुझे आराम आराम से ले जानी पड़ेगी। आप देख रहे हो ना ये रेड कलर का निशान, ये भाई टायर का निशान है। अगर हमारे टायर घिस जाते हैं ना तो भाई ये रेड कलर के हो जाते हैं। तो बस मैं इस गाड़ी को पीछे करता हूँ और मुझे राइट साइड की तरफ गाड़ी को मोड़ना है, क्योंकि राइट साइड में ही है सर्विस सेंटर। एकदम बड़ी प्यार प्यार से होले होले से ले जाएंगे। ओ सही चल रही है। ये देखो यार मैं सीधी चलाता हूँ ये कैसे घूम जाती है गाड़ी, और इसके अंदर से ये धुआं कितना सारा निकल रहा है। मुझे लग रहा है ना इसके टायर बिल्कुल ही घिस रहे हैं, उन, उनमें से ही धुआं निकल रहा है। तो खैर अब तो ये सीधी जा रही है। अगर इसकी स्पीड मैंने कम कर दी ना, ओ सर्विस सेंटर ये रहा, बस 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 पहुँच जा पहुँच जा इसे। ओ स्किड, ओ भाई ये कहाँ अड़ गई जाके। तो बस अब तो कोई दिक्कत की बात नहीं, हम पहुँच ही गए। इसे यहीं पर, ओ ओ अबे यार इसे भी अभी आना था। तो मैं इस गाड़ी को यहीं पर खड़ी करता हूँ और अपनी गाड़ी के लिए ना नए टायर खरीदते हैं, क्योंकि इन टायरों को बहुत टाइम हो चुका है यार, बार-बार घिस जाते हैं। तो अब हम लेंगे नए टायर और मैं थोड़ी बढ़िया वाले लूँगा। एक बार चल के चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से और क्या-क्या प्राइस के टायर है। तो सबसे पहले मैं चेक करता हूँ ये कौन से, ओके तो ये ऑफ रोडिंग व्हील है और ये 175 के है। ऑफ रोडिंग लूँ वैसे और चेक कर लेते हैं, और क्या पता इससे बढ़िया मिल जाए। और ये कौन से है, off roading S U V wheel, ये तो अपने काम के नहीं यार, ये अपनी गाड़ी में लगेंगे ही नहीं। ये एस यू वी के है। और ये क्या है, कार व्हील, ये तो नॉर्मल वाले हैं जो हमने लगा रखे हैं, ये नहीं। और ये है कार व्हील, ये थोड़ी बढ़िया अच्छी कंपनी के है, 195 के।
और ये है एस यू व्हील, नहीं ये नहीं चाहिए। तो मैं एक काम करता हूँ ना, मैं ले लेता हूँ ऑफ रोडिंग व्हील, क्योंकि अधिकतर ना हम ऑफ रोडिंग ही करते हैं, तो ये ऑफ रोडिंग अपने लिए बढ़िया रहेंगे। बट मैं एक चीज़ चेक कर लेता हूँ, अपनी गाड़ी के जो पुराने टायर है ना, क्या पता ये बिक सकते हो, तो मैं इसे निकालता हूँ। सामने आप जो ये मशीन देख रहे हो ना, मुझे इन व्हील को इसके ऊपर रखना है और चेक करना है कि ये बिकते हैं कि नहीं। नहीं यार, ये टायर चेंजर है, बट ये नहीं, ये टायर ना रिपेयर हो सकते हैं, बिक नहीं सकते, तो कोई फ़ायदा नहीं है। टायर को निकालते हैं और रख लेंगे यार इन्हें, अगर कभी ज़रूरत हुई तो काम आ जाएंगे। तो उठा लेते हैं इन टायरों को और अपनी गाड़ी के चारों टायर ना निकाल के यहीं पर रख देते हैं और उसकी जगह नए ऑफ रोडिंग व्हील लगा लेते हैं। मैंने अपनी गाड़ी के तीनों टायर निकाल लिए, बस ये एक रह गया, इसे भी निकाल के यहीं पर रखते हैं। और अब चल के नए ऑफ रोडिंग व्हील ख़रीद लेते हैं। वैसे ये 175 का है, तो सबसे पहले मैं एक ख़रीदता हूँ, देखते हैं कि लगता है कि नहीं, वैसे तो लग ही जाएगा। और ये आ गया अपना व्हील, इसे उठाते हैं यहाँ से और सीधा लगाते हैं गाड़ी के अंदर। भगवान करे ये लग जाए। ओह नाइस, ये लग चुका है गाइस। तो बस अब हमें तीन व्हील और ख़रीदने हैं। बस ये लास्ट व्हील रह गया अपनी गाड़ी में लगाने के लिए, इसे भी लगाते हैं और उसके बाद अपना ये काम तो ख़त्म हो जाएगा। और अब मैं ना अपने पुराने व्हील जो है उन्हें उठाकर अपनी गाड़ी में ही रख लेता हूँ। पहले तो इन्हें उठाकर अपनी गाड़ी के अंदर डालते हैं। चारों टायर मैंने अपनी गाड़ी के अंदर डाल दिए हैं और इसे बंद करते हैं। और अब टाइम है अपने इन ऑफ रोडिंग व्हील के टेस्टिंग करने का। चलते हैं मस्त ऑफ रोडिंग करने के लिए। बहुत फुल स्पीड में मैं अपनी गाड़ी को ना इन पहाड़ों के ऊपर चढ़ाऊंगा ताकि हमें पता चल जाए कि ये टायर कैसे है। वैसे ये टायर सही काम कर रहे हैं। पहले जो अपनी गाड़ी थी ना, पुराने वाले टायरों से इधर उधर घूमती रहती थी। और अब जो ये रेलवे लाइन देख रहे हो ना, ये देखते हैं पार करके। ओ बढ़िया भाई, सही पार कर रही है एक ही बार में ये तो, वरना मुझे दिक्कत होती थी ना ये रेलवे लाइन पार करने में। और अब मैं अपनी गाड़ी को ना किसी ऊंची जगह पे चढ़ाने वाला हूँ ताकि वहाँ का भी टेस्टिंग हो जाए कि चढ़ती है कि नहीं। और बड़ी तेज़ स्पीड पे जा रहा हूँ मैं यहाँ पर।
पर यार ये क्या हो गया, इसका तो दम ही निकल गया गाड़ी का भाई, ये तो बैक मारने लगी। मतलब ये गाड़ी के टायर इतने कामयाब ही नहीं है, वैसे गाड़ी कामयाब नहीं है, इसका जो इंजन है ना वो बहुत ही घटिया इंजन है। वैसे पहले वाले टायर से तो ये टायर अच्छे काम कर रहे हैं, ये ऑफ रोडिंग टायर है ना इस मारे। तो बस इस वीडियो को करने वालों मैं यहीं पर एंड। अगर आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हाँ अगले वीडियो के लिए बेल आइकन को दबा देना ताकि मेरे जो भी नए गेम का वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.